Hey guys welcome back in new video guys आज की जो वीडियो है इस वीडियो में हम देखने वाले हैं Clemmensen रिडक्शन जो कि आपकी यूनिट लास्ट जो है फिफ्थ उसमें है Clemmensen रिडक्शन तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा एक है हमारा Wolff kishner रिडक्शन तो इन दोनों में से कोई भी एक आ जाता है तो Wolff kishner मैंने ऑलरेडी कवर करा दिया। अगर नहीं देखी हो तो वीडियो का जो लिंक है डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से देख लीजिए। आज हम देखने वाले हैं Clemmensen रिडक्शन तो जैसे कि आपके एग्ज़ाम होने वाले हैं तो I hope आपने तैयारी भी कर ली होगी और जो हमने इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बताए थे पीओसी में शॉर्ट भी और लॉन्ग भी, अगर वो वीडियोस ना देखी हो तो उनका भी मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा। आप उनको एक बार देख लीजिएगा तो आपका जो एग्ज़ाम है वो काफ़ी अच्छा जाने वाला है। तो देखिए, बात करते हैं कि Clemmensen रिडक्शन क्या है। देखिए, पहले रिडक्शन का मतलब समझिए, आपको पता होगा। रिडक्शन कहने का मतलब है कि addition of hydrogen addition of hydrogen that is called reduction या फिर बोले तो रिमूवल ऑफ़ ऑक्सीजन ऑक्सीजन को रिमूव करके हमने हाइड्रोजन वहाँ पे ऐड कर दिए तो वो जो रिएक्शन है वो रिडक्शन रिएक्शन कहलाती है। अब ऐसा ही है Clemmensen रिडक्शन कि आखिर ये कहाँ पे रिडक्शन होगा, कहाँ पे हाइड्रोजन ऐड होंगे। तो देखिए यहाँ पे जो है कीटोन और एल्डिहाइड एल्डिहाइड तो ये हमारे कार्बोनिल कंपाउंड है। कीटोन का अगर हम फंक्शनल ग्रुप की बात करें, उसका फॉर्मूला क्या होता है? सी डबल बॉन्ड ओ और इधर हमारे एल्काइल ग्रुप जुड़े होते हैं। तो ये जो है हमारा कीटोन है। अगर बात करें एल्डिहाइड की, सी डबल बॉन्ड ओ, इधर हमारा हाइड्रोजन होगा और इधर हमारा एक एल्काइल ग्रुप जुड़ा होगा। तो ये एल्डिहाइड है। तो जो हमारे कीटोन्स होते हैं और एल्डिहाइड होते हैं, अगर हम उनको जेड एन एच जी, ये है हमारा जिंक अमलगम जिंक एमलगम, इसकी प्रेजेंस में एच सी एल कंडीशन में H C L sorry acidic condition में, यानी कि वहाँ पे एसिड प्रेजेंस हो और जिंक एमलगम की प्रेजेंस में अगर हम कीटोन का या फिर एल्डिहाइड का रिडक्शन कराते हैं तो वहाँ पे एल्केन बनते हैं। एल्केन आप जानते होंगे, वो सारे कंपाउंड जिनमें सिंगल बॉन्ड पाए जाते हैं। तो ये जो हमारी पूरी जो रिएक्शन हुई, वो हमारी कहलाती है Clemmensen रिडक्शन। बोले तो एल्डिहाइड का या कीटोन का एल्केन में कन्वर्ट हो जाना किसकी प्रेजेंस में? जिंक एमलगम की प्रेजेंस में, और वहाँ पे एसिडिक कंडीशन भी होनी चाहिए। तो वो जो रिएक्शन हमारी कहलाती है वो हमारी Clemmensen रिडक्शन कहलाती है। इसी तरीके से एक हमारी रिएक्शन है वो है Wolff kishner रिडक्शन। तो वो भी सेम यही है कि एल्डिहाइड का या फिर कीटोन का एल्केन में कन्वर्ट हो जाना, लेकिन वहाँ पे जो रिड्यूसिंग एजेंट होते हैं ना, वहाँ पे जिंक एमलगम की जगह आ जाता है हाइड्राजीन। हाइड्राजीन कहने का मतलब है N H two N H two, वहाँ पे हाइड्राजीन आ जाता है। और जो हमारा एसिडिक मीडियम है यानी कि एच सी एल की जगह वहाँ पे आ जाता है हमारा के ओ एच या फिर एन ए ओ एच, यानी कि वो बेसिक मीडियम में होती है। तो ये दोनों में डिफरेंस होता है Wolff kishner रिडक्शन में और हमारी Clemmensen रिडक्शन में। दोनों का काम वही है, एल्डिहाइड को और कीटोन्स को एल्केन में कन्वर्ट करना। अब देखिए एग्जाम्पल से समझते हैं। एक हमारे आ, हमारा कीटोन है, एसीटोन की अगर हम बात करें जैसे कि C S three C double bond O C S three, ये हमारा है एसीटोन।
यहाँ पे आपको दिख रहा होगा ये हमारा कीटोन ग्रुप है। तो रिडक्शन क्या बोल रहे थे कि हम सिंपली ऑक्सीजन को हटाना है और हमने हाइड्रोजन को वहाँ पे ऐड कर देना है। तो ये किसकी प्रेजेंस में होगा, जेड एन एच जी की प्रेजेंस में, और यहाँ पे एच सी एल कंडीशन होगी, मतलब, अ, एसिडिक कंडीशन होगी। और ये किसमें कन्वर्ट हो जाएगा, सिंपली सी एस थ्री और, अ, कार्बन, और यहाँ पे ऑक्सीजन जो है उसकी जगह पे क्या ऐड करेंगे हम, यहाँ पे दो हाइड्रोजन ऐड करेंगे और यहाँ पे सी एच थ्री सिंपल सा हमारा ये हो जाएगा। यानी कि ऑक्सीजन की जगह पे हमने हाइड्रोजन ऐड कर दी, यानी कि यही तो है रिडक्शन। तो सिंपली अब ये आप देखो क्या, ये सिंगल बॉन्ड वाला कंपाउंड बन गया, ये है हमारा प्रोपेन। तो एसीटोन का प्रोपो, प्रोपेन में कन्वर्ट हो जाना जिंक एमलगम के प्रेजेंस में और एच सी एल के प्रेजेंस में, that is called Clemmensen reduction. I hope ये आपको समझ आ गया होगा। तो सिंपली देखिए वही लिख रखा है, Clemmensen reduction is a reaction in which aldehyde और ketones are reduce into alkanes. और यहाँ पे जो रिड्यूसिंग एजेंट जो यूज़ होता है, देखिए, अ, शॉर्ट में पूछ लेता है कि रिड्यूसिंग एजेंट कौन सा यूज़ होता है, तो वो जिंक अमलगम यूज़ होता है, जेड एन एच जी और H C L, concentrated H C L या H two S O four या एच एन ओ थ्री, यानी कि एसिड होना चाहिए। तो वही लिख रखा है सिंपली। और ये जो है एक साइंटिस्ट थे एरिक क्रिश्चियन क्लीमेंसन, सबसे पहले उन्होंने इसको प्रपोज किया था, रिपोर्ट की थी जो हमारी, अ, रिएक्शन है, तो उन्हीं के नेम पे इनको हम क्लीमेंसन रिडक्शन बोलते हैं। और एक और पॉइंट जैसे कि आपने देखा होगा यहाँ पे एसिडिक कंडीशन है, कंसंट्रेटेड एच सी एल है, तो जो भी सबस्ट्रेट है बोले तो जो भी हमारा एल्डिहाइड या कीटोन है वो एसिड स्टेबल होना चाहिए, अदरवाइज ये जो है रिएक्शन नहीं होगी। और डिफरेंस मैंने बता ही दिया था वॉल्फ किश्नर में और क्लीमेंसन में कि वॉल्फ किश्नर जो है वो हमारी बेसिक मीडियम में होती है, वहाँ पे हाइड्रोजन रिड्यूसिंग एजेंट होता है, लेकिन ये जो है यहाँ पे एसिडिक मीडियम में होती है, साथ के साथ जो यहाँ पे रिड्यूसिंग एजेंट होता है वो जेड एन एच जी यानी कि जिंक अमलगम होता है। तो यह है क्लीमेंसन रिडक्शन। बात करते हैं, देखिए जैसे कि अभी हमने देखा है सिंपल सा एसीटोन हमारा प्रोपेन में कन्वर्ट हो गया, तो ये एक स्टेप में रिएक्शन हो रही है, लेकिन एक्चुअली में ये एक स्टेप में नहीं होती, काफ़ी लेंदी होती है। तो वही बात करते हैं कि इसका मैकेनिज्म क्या होता है कि आखिर ये रिएक्शन होती कैसे है। तो देखिए सिंपली स्टार्टिंग कहाँ से होगी, सपोज हम एक दूसरा एग्जांपल ले लेते हैं, हमारे पास एसिटल्डिहाइड है, यानी कि C H three C double bond O और यहाँ पे हमारे पास हाइड्रोजन, ठीक है। और ये जो है अगर नॉर्मली हम देखें किसमें कन्वर्ट होगा, हमने ऑक्सीजन की जगह दो हाइड्रोजन लगा देने हैं, सिंपल से बात है, सी एच थ्री और दो हाइड्रोजन लगाएँगे, टू और एक ऑलरेडी है तो थ्री, तो क्या है वन टू यानी कि इथेन। ये जो है हमारा, आ, एसिटल्डिहाइड, एसिटल्डिहाइड ये किसमें कन्वर्ट हो जाएगा, इथेन में कन्वर्ट हो जाएगा, मतलब हमारा प्रोडक्ट इथेन बनेगा। हमें मैकेनिज्म के थ्रू ये बनाना है। और ये किसकी प्रेजेंस में हो रहा है, जेड एन एच जी, जो कि हमारा रिड्यूसिंग एजेंट और एच सी एल यहाँ की हमारी, अ, मतलब कंडीशन है। तो बात करते हैं कि ये कैसे ये पूरी रिएक्शन होती है, इसका मैकेनिज्म क्या है। तो स्टार्टिंग होती है हमारी वही एसिटल्डिहाइड से, C S three C double bond O और इसके ऊपर इसके साथ हमारा हाइड्रोजन। तो जैसा कि आपने पता होगा कि जो हमारा ऑक्सीजन जो होता है वो मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव होता है और उसकी वजह से जो यहाँ पे आपको पता होगा कि कार्बन के ऊपर पार्शियल पॉजिटिव चार्ज आ जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे सबसे पहले एंट्री होती है जो हमारा रिड्यूसिंग एजेंट है जिंक जेड एन एच जी। तो जेड एन जो हमारा मेटल है तो ये जो है क्या कर सकता है, मेटल क्या करते हैं, हमें आयंस देते हैं, बोले तो इलेक्ट्रॉन दे सकते हैं। जेड एन कितने इलेक्ट्रॉन दे सकता है, जेड एन टू प्लस, आपने देखा होगा टू प्लस इस पर चार्ज होता है, तो यानी कि ये जो है टू इलेक्ट्रॉन डोनेट कर सकता है। और ये किसको देगा, ऑक्सीजन के पास तो जाएंगे नहीं क्योंकि वो तो ऑलरेडी इलेक्ट्रोनेगेटिव है। कार्बन के पास पॉजिटिव चार्ज है, बोले तो ये इसके ऊपर अटैक करेगा, ये दो इलेक्ट्रॉन इसके ऊपर जाएंगे और यहाँ पे जब ये दो इलेक्ट्रॉन जाएंगे तो ये जो डबल बॉन्ड बना के रखा है कार्बन ऑक्सीजन के साथ में, ये जो दो इलेक्ट्रॉन है ये ऑक्सीजन के ऊपर शिफ्ट हो जाएंगे। सिंपल सी बात है। नेक्स्ट में क्या होगा स्टेप में, देखिए कार्बन है हमारे पास, कार्बन ने दो इलेक्ट्रॉन लिए हैं तो उसके ऊपर नेगेटिव चार्ज आएगा। ऐसे यहाँ पे ऑक्सीजन है, ऑक्सीजन दो इलेक्ट्रॉन लेके अलग हटा है, उसने भी दो इलेक्ट्रॉन खींचे हैं तो उसके ऊपर भी नेगेटिव चार्ज आ जाएगा। बाकी हमारा इस तरफ हाइड्रोजन है और इस तरफ हमारा सी एच थ्री है। तो इतना आपको समझ आ गया होगा। उसके बाद क्या होगा, देखिए यहाँ पे अब एंट्री होती है हमारी एच सी एल की, जो कि हम प्रोवाइड कर रहे थे एसिडिक कंडीशन। तो यहाँ पे जो एच सी एल है, बोले तो H प्लस, यहाँ पे हम दो लेंगे, दो H C L, two H plus plus two C L minus, मैंने इनको तोड़ दिया है, ठीक है। अब आपको पता ही होगा यहाँ पे H प्लस है तो कहाँ पे जाके अटैक होगा ये, यहाँ पे माइनस चार्ज है तो एक हाइड्रोजन यहाँ पे जाएगा, एक यहाँ पे जाएगा, और ये जो अपने मतलब इनके जो इलेक्ट्रॉन्स हैं ये इनको ये खींचेगा। तो सिंपल सा क्या होगा, यहाँ पे कार्बन के पास एक और हाइड्रोजन आएगा सी एच, और एक और हाइड्रोजन यहाँ है ही। इसके अलावा ऑक्सीजन के पास जा करके एक और हाइड्रोजन अटैच हो जाएगा और उसके इलेक्ट्रोनेगेटिविटी दूर हो जाएगी। इधर हमारा सी एस थ्री सेम वही रहेगा, ये इतना यहाँ पे होता है, ठीक है। अब नेक्स्ट क्या होगा, देखिए यहाँ पे फिर से हमारा एच सी एल यहाँ पे सीन में आता है। अब देखोगे H प्लस, मैं तोड़ दे रहा हूँ, H plus plus C L minus. तो यहाँ पे आप देखोगे ऑक्सीजन के पास लोन पेयर्स होते हैं ना, तो ये अभी भी मतलब इलेक्ट्रोनेगेटिव है। तो हमारा ये जो H प्लस जो है ये किसके ऊपर अटैक कर सकता है, मतलब ये किसके साथ जाके अपने मतलब किसको ये किसके इलेक्ट्रॉन ले सकता है, ये ऑक्सीजन से इलेक्ट्रॉन ले सकता है। तो सिंपल से बोले तो ये जो है कुछ इस तरीके से सी एच, ये बाकी सब सेम है, यहाँ पे ओ और एच एच, और इस पर फिर पॉजिटिव चार्ज आएगा, यानी कि एक और एच जो है यहाँ पे जाके ये अटैच अटैच हो गया है। बाकी हमारा सी एच थ्री इधर बिल्कुल सेम है। तो अब आप देखोगे यहाँ से जो एच टू ओ यानी कि वाटर जो है हमारा रिमूव हो सकता है। तो सिंपल से वही है, हम यहाँ से एच टू रिमूव करेंगे और जब यहाँ से वाटर रिमूव होगा, यानी कि ये जो बॉन्ड लेकर ये टूटेगा तो कार्बन पे हमारा क्या आएगा, पॉजिटिव चार्ज आ जाएगा, या बोले तो ये जो है अपना पॉजिटिव चार्ज इस तरफ शिफ्ट कर देगा। तो सी उसके ऊपर positive charge and hydrogen same, बाकी का सारा बिल्कुल सेम है, और इधर हमारा सी एच थ्री। तो इतनी स्टेप आपको समझ आ गई होंगी। अब यहाँ पे फिर एंट्री होती है जिंक की। जिंक वही काम करेगा जो उसने पहले काम किया था, यानी कि उसके पास है दो इलेक्ट्रॉन। दो इलेक्ट्रॉन अब वो कहाँ पे देगा, इलेक्ट्रॉन पे माइनस चार्ज होता है तो पॉजिटिव पे वो अटैक करेगा, यानी कि कार्बन के ऊपर वो जाएगा, और यहाँ पे सी प्लस जो है वहाँ पे जा करके अब उसको इलेक्ट्रॉन नेगेटिव कर देगा इस तरीके से। अब यहाँ पे हाइड्रोजन, हाइड्रोजन, इधर बाकी हमारा सी एस थ्री। इतनी स्टेप आपको समझ आ गई होगी। अब नेक्स्ट यहाँ पे क्या होगा, वही अब हमारा एच सी एल आता है, बोले तो H plus plus C L minus. अभी जो हमारा एच प्लस है अब ये अटैक करेगा वही माइनस पे जाके, और यहाँ पे एक और हाइड्रोजन वहाँ पे वो ऐड हो जाएगा, बोले तो सी एस थ्री और यहाँ पे सिंगल बॉन्ड सी एच और एक और एच आएगा सी एस टू, एक और एच ऑलरेडी है तो कितने हो गए, तीन एच हो गए, यानी कि सी एस थ्री। तो यही तो हमारा बनना था, जो प्रोडक्ट क्या बनना था हमारा, एसिटल्डिहाइड से इथेन बनना था, C S three C S three बनना था, तो C S three C S three यानी कि इथेन। तो ये हमारा बन गया। तो ये जो है अभी जो सारा कुछ बताया है ये है इसका मैकेनिज्म। तो ये जो है ना पूरा मैकेनिज्म है कि कैसे हमारा ऑक्सीजन को रिमूव करके यहाँ पे हाइड्रोजन ऐड हुई है, यानी कि कैसे रिडक्शन हुआ है। तो ये जो सारा मैकेनिज्म मैंने बिल्कुल यहाँ पे लिखा हुआ है, तो आई होप ये आपको समझ आ गया होगा। यही मैंने बताना था। तो यही होती है Clemmensen रिडक्शन। तो बात करें देखिए इसकी एप्लीके-, एप्लीकेशन कहाँ है, मतलब कहाँ पे ये यूज़ होती है। तो देखिए जब मेडिसिन्स वगैरह बनती है ना, तो जैसे, जैसे कुछ मेडिसिन्स हैं, कीटोन है, एल्डिहाइड है, तो उनको अगर हमने एल्केन में कन्वर्ट करना है तो इसी का यूज़ करके हम उनको कन्वर्ट कर लेते हैं। और इसके अलावा कुछ पॉलीसाइक्लिक एरोमेटिक हैं, उनके प्रिपरेशन में भी इसी Clemmensen रिडक्शन का यूज़ होता है। कुछ हमारे एलिफेटिक हैं और कुछ, या बोले तो mixed aliphatic, aromatic carbonyl compound है, तो उनके प्रोडक्शन में भी हमारी जो Clemmensen रिडक्शन है इसका हम यूज़ करते हैं। तो यही मैंने वीडियो में बताना था। कैसे लगी वीडियो, अगर वीडियो हेल्पफुल हो तो लाइक कर देना, दोस्तों में शेयर कर देना। तो फिर मिलते हैं जल्दी ही नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, thank you, have a nice day.